Hello friends, welcome to easy electrical. Electrical machine की सीरीज़ की प्रीवियस लेक्चर में अपन ने देखा था कि मैग्नेटिक सर्किट क्या होता है। मैग्नेटिक सर्किट को अपन ने इलेक्ट्रिकल सर्किट से कंपेयर किया था, ठीक है। उसके बाद में अपन ने देखा कि रिलक्टेंस क्या होती है। उसके बाद में अपन ने देखा कि फ्रिंजिंग फ्लक्स, लीकेज फ्लक्स और लास्ट में अपन ने देखा फैराडे का लॉ। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Transformer. अगर आपने इस चैनल को अभी तक लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना न भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं Transformer. Transformer एक्चुअली एक स्टैटिक डिवाइस है, ठीक है, जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को एक सर्किट से दूसरे सर्किट में ट्रांसफ़र करती है, ठीक है। Electrical energy transfer from one circuit to another circuit, okay. तो ये हो गया अपना मतलब Transformer हो गया, ठीक है। तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को वन सर्किट से दूसरे सर्किट में क्या करती है, ट्रांसफ़र कर रही है। बट कैसे ट्रांसफ़र कर रही है? At no change in frequency. अगर आपने इनपुट में 50 हर्ट्ज़ दिया तो आउटपुट में भी आपको 50 हर्ट्ज़ की ही सप्लाई मिलेगी, ठीक है। तो ये मतलब प्रिंसिपल क्या है इसका, मतलब एक सर्किट से दूसरे सर्किट में जा कैसे रही है, ठीक है। तो अगर प्रिंसिपल की बात करें अपन, तो जो प्रिंसिपल है अपन को पता तो होना चाहिए कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी जा तो रही है एक सर्किट से दूसरे सर्किट में, बट कैसे। तो जो प्रिंसिपल है वो है फैराडे का electromagnetic induction law, Faraday's electromagnetic induction law, ठीक है। फैराडे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन लॉ क्या कहते हैं कि अगर मेरे को पास कोई वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड है और उसके अंदर मैं अगर कोई कॉइल प्लेस कर रहा हूँ तो उसके अंदर एक ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा, ठीक है। कैसे? जैसे कि मान लो कि अपन ने कोई एक फील्ड दिखा दिया, मान लो कि ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है, और इसके अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, एक कॉइल को इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ। ये जो फील्ड है वो वेरी कर रहा है, इसका मैग्नीट्यूड है, magnitude vary with respect to time, ठीक है। तो अगर इसके अंदर मैंने एक कॉइल प्लेस की है तो इसके जो टर्मिनल्स होंगे उसके ऊपर एक मेरे को इंड्यूस ईएमएफ देखने को मिलेगा, ये अपने फैराडे जी ने कहा था, ठीक है। तो ये हो गया अपना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का लॉ। अब ये जो इंड्यूस ईएमएफ होगा वो कितना होगा वो डिपेंड करता है अपनी कि मैग्नीट्यूड कितना है उसका, ठीक है। तो E directly proportional to depend करता है d phi by dt पे, ठीक है, या मैं N d phi by dt होता है अपना, ठीक है। ये तो हो गया अपना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन लॉ। या मैं बोल दूं जो डिपेंड करता है EMF, induce EMF E directly proportional होता है di by dt पे, rate of change of current. या तो rate of change of current बोल दो या rate of change of flux बोल दो, एक ही बात है, ठीक है। वेरी इन नेचर होना चाहिए विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो ये हो गया अपना लॉ। अब देखते हैं, जैसे कि एक Transformer लिया अपन ने, कोर लेते हैं, ये कुछ इस टाइप से लिया अपन ने, ये रहा। अगर इसकी जो ये रहा अपना प्राइमरी है और इधर अपन ने सेकेंडरी ले ली, ठीक है। यहाँ पे मैंने लगाई एसी सप्लाई। Transformer हमेशा किस पे करता है, एसी पे वर्क करता है, डीसी पे वर्क नहीं करता, क्योंकि डीसी में क्या होती है, फ्रीक्वेंसी नहीं होती और वेरी जिसको मैग्नीट्यूड होता है वो वेरी नहीं होता टाइम के साथ में, ठीक है, कांस्टेंट रहता है। अगर मैं कैरेक्टरिस्टिक देखूँ, अगर कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो डीसी में क्या होता है, वोल्टेज कांस्टेंट रहती है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, ठीक है। अगर यहाँ पे 5 वोल्ट है तो 5 वोल्ट ही रहेगी, बट इन डीसी क्या होता है, मैग्नीट्यूड वेरी करता है विद रिस्पेक्ट टू टाइम। जैसे कि यहाँ पे 0 था, 0 पे 0 था, फिर 1 सेकंड पे कुछ अलग मैग्नीट्यूड मिलेगा, 2 सेकंड पे कुछ अलग मैग्नीट्यूड मिलेगा, 3 सेकंड पे फिर अलग मैग्नीट्यूड मिलेगा, ठीक है। मतलब क्या हो रहा है, मैग्नीट्यूड वेरी कर रहा है विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो यहाँ पे मैंने क्या लगाया, VS voltage लगाई, तो इसमें क्या होगा, I1 current produce होगा, जो क्या करेगा, एक magnetic variable magnitude magnetic field है वो प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। अब जो वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड है वो इस कॉइल से इस कॉइल तक ट्रांसफर कैसे होगा, विद कोर के माध्यम से, ठीक है। जो कोर का पाथ होगा, अपन ने पिछले नेटवर्क अपने मैग्नेटिक सर्किट में भी पढ़ा था, ठीक है, वही वाला प्रिंसिपल यहाँ यूज़ हो रहा है। मतलब क्या हुआ, आपको प्रीवियस लेक्चर देखना चाहिए इसके लिए, क्योंकि वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसका मैं लिंक आपको आई बटन में दे दूंगा ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे जो वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुआ था वो कोर के थ्रू सेकेंडरी में पहुँचा, सेकेंडरी वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड में पड़ी हुई है। मतलब क्या हुआ, इसके टर्मिनल्स पे क्या होगा, एक इंड्यूस ईएमएफ होगा अकॉर्डिंग टू Faraday Law. तो यहाँ पे एक V2 voltage generate होगी। अगर मैंने यहाँ पे लोड लगा दिया तो इसके अंदर I2 current भी फ्लो होने लग जाएगी, ठीक है। तो ये क्या होगी मेरी कोर, लैमिनेटेड कोर लेते हैं अपन इसमें, ठीक है। वो क्यों लेते हैं मैं आपको आगे आने वाले लेक्चर्स में बताऊंगा, ठीक है। ये मेरी क्या होगी, सेकेंडरी वाइंडिंग, ये मेरी है प्राइमरी वाइंडिंग, ये हो गया अपनी लैमिनेटेड कोर, और जो लैमिनेटेड कोर है वो अपने क्या प्रोवाइड करवा रही है, म्यूचुअल फ्लक्स पाथ। ये दोनों कॉइल्स म्यूचुअली तो कनेक्टेड है ही, म्यूचुअल फ्लक्स पाथ। Transformer में जैसे ये वाला जो Transformer है, ठीक है, पावर Transformer बोलते हैं इसको, ये एक्चुअली होता क्या है, ये इलेक्ट्रिकली कनेक्टेड नहीं होता, मैग्नेटिकली कनेक्टेड होता है, ठीक है। मतलब दोनों वाइंडिंग देखो इलेक्ट्रिकली कहीं से कनेक्टेड नहीं है, सिर्फ इसको अपन ने एसी मेंस दी है, ये वाली अलग से है, ठीक है। तो अगर मैं इस वाइंडिंग का टर्न रेशो और इस वाइंडिंग का टर्न रेशो सेम रखता हूँ तो इस वाले Transformer को अपन बोलते हैं वोल्टेज आइसोलेशन के लिए यूज़ होता है, ठीक है। मतलब क्या हुआ, जैसे यहाँ पे मैंने VS दी तो यहाँ पे मेरे को VS मिल जाएगी, ठीक है, बट मैंने यूज़ क्यों किया, सर्किट की प्रोटेक्शन के लिए। मान लो मेरे को ये वाला सर्किट को प्रोटेक्ट करना है, ठीक है, मान लो यहाँ से ज़्यादा सप्लाई आ गई एकदम से, तो ये वाली वाइंडिंग क्या हो जाएगी, डैमेज हो जाएगी और मेरा सर्किट बच जाएगा। तो वोल्टेज आइसोलेशन के लिए अपन यूज़ करते हैं जो Transformer होता है। अगर N1 ratio N2, अगर मैं 1:1 रख देता हूँ तो ये होता है वोल्टेज आइसोलेशन Transformer, आइसोलेशन, ठीक है। तो ये तो मेरी बात हो गई इसकी Transformer, ठीक है। यहाँ पे जो मैंने VS दिया था तो यहाँ पे कुछ ना कुछ इंड्यूस EMF होगा E1, और यहाँ पे इंड्यूस EMF E2 होगा, ठीक है। VS और E1 equal नहीं होते हैं, ठीक है, इन प्रैक्टिकल Transformer. अगर आइडियल की बात करूँ तो इक्वल होते हैं, पर प्रैक्टिकल में कुछ ना कुछ यहाँ पे लॉसेज होते हैं, इसलिए यहाँ पे जो इंड्यूस EMF है वो कुछ अलग होती है और इसके अंदर कुछ अलग होती है, ठीक है। अगर नेक्स्ट अपन बात करें कि डिज़ाइन कैसा होता है, मतलब, ठीक है, तो अपन जो टाइप कंस्ट्रक्शन टाइप देखते हैं Transformer का, तो उसमें अपन दो टाइप के Transformer पढ़ते हैं। Transformer कंडक्शन में अपन कंस्ट्रक्शन में अपन दो टाइप के Transformer पढ़ते हैं। पहला Transformer होता है अपना कोर टाइप और दूसरा होता है शेल टाइप। कोर टाइप और शेल टाइप का मतलब क्या हुआ कि वाइंडिंग मैंने किस हिसाब से ली हुई है और कोर का जो डिज़ाइन है वो किस हिसाब से लिया है, ठीक है। तो कोर टाइप Transformer सिंपलेस्ट होता है, जैसे कि अपन बताते हैं, जैसे कि मैंने एक कोर लिया, एक्चुअली इसमें होता क्या है, एक एल अपन ऐसे लेते हैं, एल टाइप की शेप, और एक इन्वर्टेड एल लेते हैं, ठीक है, जो यहाँ पे कनेक्टेड होता है ऐसे इससे।
कुछ इस टाइप से होता है, ठीक है। तो ये क्या हो गया मेरा कोर टाइप, कोर हो गई, ठीक है। अब कोर टाइप में होता क्या है, यहाँ पे मैंने प्राइमरी लपेटना स्टार्ट करता हूँ, वाइंड की मैंने इसके ऊपर, तो ये तो हो गया मेरा प्राइमरी। प्राइमरी और सेकेंडरी को अपन डिफाइन कैसे करते हैं किसी भी Transformer में कि कौन सी प्राइमरी होगी कौन सी सेकेंडरी होगी। ज़रूरी नहीं है कि हमेशा इधर वाली ही प्राइमरी होगी और इधर वाली सेकेंडरी होगी, कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। जिस तरफ मैं वोल्टेज लगा रहा हूँ वो मेरी प्राइमरी होती है और जिस तरफ मैं लोड लगा रहा हूँ वो मेरा सेकेंडरी होती है, ठीक है। हमेशा ये याद रखना, प्राइमरी सेकेंडरी फिक्स नहीं होता कि इधर वाला ही प्राइमरी होगा या इधर वाला ही सेकेंडरी होगा, वो डिपेंड नहीं करता। लोड किस तरफ लगा और वोल्टेज आपने किस तरफ अप्लाई किया है उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पे वोल्टेज लगाई तो ये मेरी प्राइमरी हो गई और यहाँ पे मेरी सेकेंडरी हो गई। ये क्या है मेरा कोर टाइप Transformer है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ शेल टाइप की, शेल टाइप में क्या होगा, जैसे कि तो मेरा हो गया कोर टाइप। अगर मैं शेल टाइप की बात करूँ तो शेल टाइप में ई और आई का कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। जैसे पहले तो ई बना लेते हैं अपन, ठीक है। ई टाइप की एक कोर होगी, एक तो ई हो गया और उसके बाद में आई होगी जो इस टाइप से जुड़ी होगी यहाँ पे। तो कुछ इस टाइप से Transformer अपना होता है कोर, ठीक है, ई और आई। अब इसमें जो वाइंडिंग होती है वो इसके सेंटर लिम्ब पे कनेक्टेड रहती है, ठीक है। तो अपन क्या करते हैं, जो वाइंडिंग होती है अपनी, ठीक है, प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों एक दूसरे के ऊपर ही होती है कनेक्टेड, ठीक है। अब उसको जो अपन कनेक्ट करते हैं मतलब वाइंड करते हैं तो उसका एक तरीका होता है। तो इसमें अपन क्या करते हैं, जैसे कि इसमें सेंटर लिम्ब पे अपन प्राइमरी लगा दी, ठीक है, दोनों तो यहाँ पे बाहर निकाल ली अपन ने, इसी के ऊपर ही अपन सेकेंडरी वाइंड कर देते हैं कुछ इस टाइप से, ठीक है। तो ये अपनी जैसे प्राइमरी थी, रेड से मैं प्राइमरी को दिखा रहा हूँ और ब्लू से सेकेंडरी को दिखा रहा हूँ। प्राइमरी अगर मैं वोल्टेज सोर्स लगा देता हूँ यहाँ पे, और ये मेरी क्या होगी सेकेंडरी। तो इसमें जो देखो मैग्नेटिक पाथ, देखो इसमें मैग्नेटिक पाथ कैसे फ्लो हो रहा है, कुछ इस टाइप से फ्लो हो रहा है। इसमें कैसे फ्लो हो रहा है देखो, पहली बात तो पूरा का पूरा फ्लक्स लिंकेज हो गया एक ही के साथ। देखो प्राइमरी पे सेकेंडरी लपेट दी मैंने, मतलब पूरे का पूरा जितना फ्लक्स ये जनरेट करेगा उतना उतना सेकेंडरी में चला जाएगा, तो इसकी एफिशिएंसी ज़्यादा रहेगी। इसमें मैग्नेटिक सर्किट दो हो गए, पहले यहाँ से फ्लो होना स्टार्ट होगा, फिर यहाँ पे फ्लक्स जाएगा, फिर यहाँ पे आएगा, तो इसमें लीकेज फ्लक्स ज़्यादा होगा, इसमें कम होगा। और क्या करेगा, जो मैग्नेटिक पाथ होगा वो आधा आधा फ्लो करेगा अपना, ठीक है, आधा इस कोर से ऐसे और आधा हाफ इससे ऐसे, ठीक है। शेल टाइप में तो ये हो गया। तो ये जो मैग्नेटिक पाथ होगा म्यूचुअल फ्लक्स का वो कुछ इस टाइप से होगा अपना, ठीक है। तो ये अपना होगा शेल टाइप में और ये हो गया अपना कोर टाइप में। इसमें दो मैग्नेटिक सर्किट का यूज़ कर रहे हैं, इसमें सिंगल मैग्नेटिक सर्किट यूज़ से अपना काम चल रहा है। अगर मैं नेक्स्ट बात करूं कि EMF equation की Transformer की, ठीक है, कि कितना EMF induce होगा सेकेंडरी पे, तो वो देखते हैं अपन। तो अगर अपन EMF equation की बात करें, ठीक है, अब देखते हैं अपन EMF equation of transformer. तो अब होता क्या EMF equation में, देखो अपने को फैराडे का जो लॉ था उसके अकॉर्डिंग क्या होता है, E equals to N d phi by d t, ठीक है। और जो अपना नेगेटिव होता है एक तो ये, अब मान लो कि मुझे निकालनी है प्राइमरी की वोल्टेज, ठीक है, प्राइमरी में कितनी इंड्यूस हो रही है EMF, तो उसके लिए क्या करूँगा मैं, E1 primary में टर्न रेशो N1 और d phi by d t, क्योंकि फ्लक्स तो कांस्टेंट रहेगा। Transformer क्या है, कांस्टेंट फ्लक्स डिवाइस है, ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है, Transformer is a constant flux device, इसमें फ्लक्स वेरी नहीं होता है, ठीक है। जो मेन फ्लक्स होगा phi m वो हमेशा कांस्टेंट रहता है, ठीक है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा कि कैसे कांस्टेंट रहता है, ठीक है। अब अगर बात करें अपन तो जो फाई की वैल्यू होगी वो क्या होगी अपनी, phi m sine omega t, ये तो अल्टरनेटिंग नेचर है, ठीक है। तो अगर मैं फाई की वैल्यू यहाँ पे पुटअप करूँ तो E1 equals to minus N1 d by d t phi m sine omega t, ठीक है। तो अगर इसका इंटीग्रेशन करें अपन तो क्या आएगा मेरे पास, N1 phi m तो कांस्टेंट है बाहर आ गया, sine omega t, sine omega t में से क्या होगा, एक ओमेगा बाहर आ जाएगा। देखो साइन ओमेगा टी का अपना क्या होगा डिफ्रेंशिएशन, कॉस ओमेगा टी, और ओमेगा टी में से अगर डी टी की रिस्पेक्ट कर रहे हैं तो एक ओमेगा भी तो है वो बाहर आ जाएगा, तो ठीक है। तो N1 phi m omega cos omega t, तो ये क्या आ गया मेरे पास, वोल्टेज आ गई प्राइमरी के अंदर कितनी वोल्टेज इंड्यूस हो रही है, ठीक है। अगर मैं इसमें मैक्सिमम वोल्टेज की बात करूँ कि मैक्सिमम कितनी वोल्टेज होगी, तो मेरे पास मैक्सिमम इंड्यूस EMF की बात करूँ तो जो कॉस ओमेगा टी है वो उसकी वैल्यू मेरे पास 1 हो जानी चाहिए, ठीक है। अगर इसकी वैल्यू 1 हो जाएगी मेरे पास तो ये वाली जो वैल्यू है तो मेरे पास कितनी आएगी इसकी वैल्यू, तो इसके बाद में क्या होगा, अपना जो E1 होगा वो कितना हो जाएगा, minus N1 phi m omega, omega की वैल्यू कितनी थी 2 पाई एफ, तो माइनस 2 पाई एफ फाई एम, ठीक है, और इसके साथ में आ जाएगा N1। तो ये क्या होगी मेरी ई मैक्स, E1 के लिए मैक्स वैल्यू होगी। अगर मैं ई की वैल्यू RMS में निकालना चाहूँ, E RMS equals to क्या होगा मेरा, ये पूरी इक्वेशन को √2 से डिवाइड कर दूँ, माइनस √2 से डिवाइड कर दिया तो √2 से 2 कटेगा तो √2 बच गया, √2 पाई एफ फाई एम N1, इसकी जो वैल्यू होगी वो माइनस 4.44 N1 phi F आ गई, ठीक है। तो एक्चुअली हुआ क्या, सिमिलरली क्या होगा, E2 के लिए होगा, तो E2 value होगी, तो E2 के लिए निकालते हैं। अगर ये तो E1 की था, तो अगर E2 RMS value अपन निकालें फॉर E2, तो E2 की जो RMS value होगी वो कितनी होगी, माइनस की 4.44 N2 हो जाएगा, टर्न उसके ले लेंगे, फाई कांस्टेंट है, फ्रिक्वेंसी कांस्टेंट है, ठीक है। तो ये हुए E2 के लिए। अब अगर देखें अपन, मैंने वोल्टेज लगाई थी V1, ठीक है, और मेरे को मिल रही है नेगेटिव में, मतलब क्या वो Lenz Law के अकॉर्डिंग क्या आ रहा है, इसको अपोज कर रहा है ये, ठीक है। मतलब क्या हुआ, ये कोई Transformer था, ठीक है, यहाँ पे मैंने लगाया V1 voltage, इसके अंदर जो इंड्यूस EMF होगी वो इसके अपोज करेगी, ठीक है, तो मतलब इसके अंदर एक नेगेटिव EMF generate होगी, जो इसमें जनरेट हुई है EMF वही इसके अंदर जनरेट होगी, ठीक है, और जो इसमें जनरेट हुई है वो यहाँ पे आप अपने पास आउटपुट में मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे को क्या मिल रहा था, माइनस का E1, और यहाँ पे मेरे को क्या मिल रहा है, माइनस का E2। मतलब क्या हुआ, V1 मैंने पॉजिटिव लगाया और E2 मेरे को नेगेटिव मिल रहा है, तो इसके अंदर क्या है, पाई फेज का फेज डिफरेंस आ गया, पाई रेडियन का, ठीक है, मतलब पाई 180 डिग्री का डिफरेंस आ गया, ठीक है। अगर अपन वापस से देखें कि जो इक्वेशन अपन ये वाली वापस लेते हैं, ठीक है, तो ये वाली इक्वेशन एक बार वापस देखते हैं अपन, तो ये वाली इक्वेशन लेते हैं, जैसे कि E1 था अपना minus N1 phi m omega cos omega t, ठीक है। तो अगर मैं इसको अंदर ले जाऊं N1 phi m omega, और इसको क्या कर दूँ मैं अंदर ले जाने के लिए क्या करते हैं तो अपन क्या करते हैं, इसको साइन वाले कॉस वाली चीज़ को साइन में कन्वर्ट कर ले पहले। तो कॉस वाली को अगर साइन में कन्वर्ट करना होगा तो कैसे करेंगे, पहले तो ये नेगेटिव लगा लेते हैं अपने यहाँ पे, ठीक है। तो कॉस को जैसे साइन, तो साइन 90 माइनस ओमेगा टी, ठीक है। तो ये अपन कॉस ओमेगा टी तो होता है। अगर मैं ये नेगेटिव को अंदर लेना चाहूँ, ओमेगा साइन, ये अंदर वाली चीज़ नेगेटिव से मल्टीप्लाई हो जाएगी तो ओमेगा टी माइनस 90 हो जाएगा इंड्यूस ईएमएफ। तो मतलब क्या हुआ, यहाँ से अपने को क्या देख रहे हैं कि जो इंड्यूस ईएमएफ है, इंड्यूस ईएमएफ है जो वो लैग कर रहा है 90 डिग्री बाय फ्लक्स, ठीक है। ये हो गया अपना ईएमएफ इक्वेशन, ठीक है। तो ईएमएफ इक्वेशन अपन ने देखा जो मैक्सिमम वैल्यू होगी अपनी वो कितनी होगी, ई की 4.44 एन। अगर मैं E1 की बात करूँ तो N1 phi F। अब इसके अंदर देखता हूँ कि मैक्सिमम मैं फ्लक्स डेंसिटी कितनी ले सकता हूँ, तो फाई इक्वल टू अपन ने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था कि फाई इक्वल टू क्या होता है, BA flux density और साथ में क्या होता है एरिया क्रॉस सेक्शनल। तो फाई की जगह अगर मैं ये रख दूँ और मेरे को मैक्सिमम चाहिए हो तो क्या करूँगा मैं, BM ले लूँगा, A flux और E1। तो ये क्या होगा मेरा E1 induce EMF। Similarly क्या हो जाएगा E2 के लिए, तो ठीक है E2 equals to 4.44 N2 BM A F। अगर मैं इक्वेशन मान लीजिए इसको फर्स्ट है और ये सेकंड है, तो इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकंड को डिवाइड करते हैं अपन, ठीक है, सेकंड डिवाइड बाय फर्स्ट। तो देखो जो E2 upon में E1 है 4.44 N2 phi F upon 4.44 N1 phi F। तो 4.44 से ये कट गया, फाइव से फाइव कैंसिल आउट, एफ से एफ कैंसिल आउट। तो मेरे पास जो बचा क्या रिलेशन, E2 upon में E1 equals to N2 upon में N1। ये रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट रिलेशन।
ठीक है। इसको अपन एक्चुअली के मान के भी चलते हैं, जो N2 by N1 ratio होता है इसको अपन के से कंसिडर करते हैं, कांस्टेंट मान के चलते हैं, ठीक है, ये कांस्टेंट रहता है। अब अपन देखते क्या होता है, ठीक है। अब मान लो कि N2 की वैल्यू ज़्यादा है, दो केस बनते हैं इसमें, टू केस, ठीक है। फर्स्ट केस क्या है, मान लो N2 की वैल्यू ज़्यादा है N1 से, ठीक है। अगर N2 की वैल्यू ज़्यादा है तो अपन वहाँ पे देखते हैं, तो E2 upon में E1, N2 अपन कह रहे हैं मान लो ज़्यादा है, ठीक है, मतलब जो N2 की वैल्यू है वो ट्वाइस है N1 के, ठीक है। लेट्स अपने एज्यूम किया एक बार, तो N2 की जगह मैं 2N1 रख देता हूँ अपॉन में N1, ठीक है। N1 से N1 cancel out, जो इंड्यूस EMF होगा मेरा वो क्या होगा, ट्वाइस होगा प्राइमरी EMF के, ठीक है। सेकेंडरी में जो EMF होगा प्राइमरी का डबल होगा। मतलब क्या हुआ, N2 अगर ज़्यादा रख रहे हैं और N1 से, तो ये as a step up transformer you work कर रहा है, step up transformer voltage level को राइज कर रहा है, ठीक है। ये तो हो गया अपना फर्स्ट केस। सेकंड केस की बात करें अपन, ठीक है, तो सेकंड केस में क्या होगा अपना, मान लो सेकंड केस में N1 की वैल्यू N2 से छोटी है, N1 बड़ा हो गया अपना, ठीक है, और N2 छोटा हो गया, तो इसमें एज्यूम कर लेते हैं जैसे कि N2 की वैल्यू ले ली अपन ने, N1 की वैल्यू ले ली 2 N2, ठीक है। तो E2 upon में E1 equals to N1 की वैल्यू क्या थी अपनी 2 ऑफ N2, ऊपर क्या N2, N2 से N2 cancel out, तो मतलब क्या हुआ, जो E1 है मेरा, या मैं बोलूँ कि E2 है मेरा जो, ठीक है, वो कितना है, E1 का आधा है, E2 equals to E1 by 2। मतलब मैंने प्राइमरी में दिया 100 वोल्ट और मेरे को सेकेंडरी में मिला 50 वोल्ट, ठीक है। तो मतलब क्या हुआ, N1 अगर ग्रेटर रहना है N2 से तो मेरे एज अ वर्क करेगा स्टेप डाउन Transformer, ठीक है। अब अगर बात करें अपन एम्पियर टर्न रिलेशन की, ठीक है, तो एम्पियर टर्न रिलेशन की अगर बात करें अपन तो ठीक है, तो एम्पियर टर्न रिलेशन में फर्स्ट ऑफ ऑल अपन डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं इसको, ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। तो एम्पियर टर्न रिलेशन में होगा क्या, फर्स्ट ऑफ ऑल अपन देखते हैं, अपन एक कोर लेते हैं, ठीक है, एक मैंने Transformer की कोर ली, अपन पढ़ रहे हैं एम्पियर टर्न रेशियो, ठीक है। तो एम्पियर टर्न रेशियो हो गया। तो ये आपने यहाँ क्या प्राइमरी, यहाँ पे क्या होगी सेकेंडरी। प्राइमरी अभी तक अपन अभी तक कुछ नहीं कर सकते कि प्राइमरी कौन सी है सेकेंडरी कौन सी है, जब तक मैं यहाँ पे वोल्टेज सोर्स ना लगा दूँ। अगर मैंने यहाँ पे वोल्टेज सोर्स लगा दिया तो ये प्राइमरी हो जाएगी, यहाँ पे लगा दिया तो ये प्राइमरी हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, वोल्टेज सोर्स लगा दिया। वोल्टेज सोर्स की वैल्यू थी जैसे अपनी मान लिया V1, सब कुछ फेजर में चलता है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सी करंट फ्लो होगी, I1, ठीक है। उसके बाद में इसमें कुछ फ्लक्स एंड अपना जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा। मैग्नेटिक फील्ड कैसे प्रोड्यूस होगा, कोर के थ्रू जाता हुआ सेकेंडरी में जाएगा और सेकेंडरी के थ्रू सेकेंडरी में, अब सेकेंडरी किस में पड़ी है, वेरी मैग्नेटिक फील्ड में पड़ी है, तो इसमें एक इंड्यूस EMF होगा, ठीक है। मान लो यहाँ पे मैंने लगा दिया लोड, तो इसमें I2 current flow होगी और यहाँ पे मेरे को V2 voltage मिलेगी। तो यहाँ पे इंड्यूस EMF कितना था, E1, और ये कितना है मेरा E2। जो फ्लक्स ट्रांसफ़र हो रहा है वो कितना हो रहा है मेरा, मेन फ्लक्स है जो phi m हो रहा है, ठीक है। अब देखो एक्चुअली होगा क्या, मैंने क्या किया, V1 लगाया था, ठीक है। V1 से मेरे I1 current flow हुई, उससे मेरा क्या हुआ, मेन फ्लक्स डेवलप हुआ और मेन फ्लक्स से मेरा क्या हो रहा है, सेकेंडरी हो रही है। अब देखो जैसे ही मैंने लोड लगाया तो लोड के कारण क्या होगा, एक I2 current produce हो रही है, ठीक है। I2 current क्या करेगी, वापस E2 के अंदर क्या करेगा, एक फ्लक्स प्रोड्यूस करने की कोशिश करेगी। जो फ्लक्स क्या करेगी, मेन फ्लक्स को कम करेगी, ठीक है। मतलब क्या होगा, जो I2 से जो फ्लक्स प्रोड्यूस होगा वो कौन सा होगा, phi2 produce होगा मान लो, जो इसका अपोज करेगी, ठीक है। तो वो कुछ इस टाइप से होगा। तो ये क्या होगा मेरा phi2, जो मेन फ्लक्स को कम कर रहा है। अगर मैंने कहा था कि Transformer क्या है, कांस्टेंट फ्लक्स डिवाइस है, मतलब मेन फ्लक्स हमेशा कांस्टेंट रहना चाहिए, फ्लक्स वेरी नहीं होना चाहिए, पर यहाँ पे तो वेरी हो रहा है। तो अब होगा क्या एक्चुअली, तो जो ये वाला फ्लक्स है मेन फ्लक्स को कम करेगा। मेन फ्लक्स को कम करने का मतलब जो E1 voltage है, इंड्यूस वोल्टेज, ये रिड्यूस हो रही है। अब देखो जैसे ये रिड्यूस हुई तो ये V1 voltage और इस वाली वोल्टेज में पोटेंशियल डिफरेंस आ गया। पोटेंशियल डिफरेंस से क्या होता है, एक करंट फ्लो होगी, एक एक्स्ट्रा करंट फ्लो होगी, ठीक है। मान लिया I1 dash current flow हो रही है, उस एक्स्ट्रा करंट फ्लो से क्या होगा, एक नया फ्लक्स डेवलप होगा। वो फ्लक्स क्या करेगा, जो phi2 वाला फ्लक्स था ना उसको कैंसिल आउट कर देगा, मतलब कंपनसेट कर देगा। उसको कंपनसेट करने का मतलब क्या हुआ, जो मेरा phi m था वो कांस्टेंट रह गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, एक नया फ्लक्स अपना जो मैग्नेटिक फ्लक्स था वो जनरेट हुआ, इसकी जो वैल्यू थी मैंने लिया phi 1 dash थी, जो phi 1 और phi m दोनों जुड़ रहा है, ठीक है, इसका सपोर्ट कर रहा है phi 1 dash phi m का मेन फ्लक्स का, और जो phi 2 है उसको कंपनसेट कर रहा है। तो मेरा क्या हुआ, ये कांस्टेंट फ्लक्स डिवाइस बन गई है। अब जैसे जैसे मैं इधर I2 की वैल्यू बढ़ाऊंगा तो phi 2 की बढ़ेगी, phi 2 की बढ़ेगी मतलब प्राइमरी करंट, प्राइमरी पे लोड पड़ेगा, लोड पड़ेगा मतलब प्राइमरी की करंट बढ़ रही है, और प्राइमरी करंट कहाँ से लेगी, AC main से, ठीक है। तो ये इस टाइप से मेरा क्या होता है, करंट फ्लो होता है। डॉट कन्वेंशन में अगर करंट यहाँ से एंटर कर रहा है तो इसी डॉट से बाहर भी करेगा, मतलब एंटर यहाँ से कर रहा है तो लीव यहाँ से होगा, ठीक है, ये डॉट कन्वेंशन होता है इसमें। अगर मैं इसमें बात कर रहा हूँ कि N1 greater than N2 है, तो ये हो गया मेरा फिगर। तो इसके अंदर क्या हो रहा है, देखो I2 phi 2, देखो I2 N2 और N1 I1 dash, ये जो मैं पूरी इस पूरी को मैं बोलता हूँ I1 current flow रही है इसके अंदर, ठीक है। तो जो मेरा एम्पियर टर्न रेशो है, एम्पियर टर्न रेशो MMF है, ठीक है, वही तो होता है MMF, वो इक्वल रहना चाहिए दोनों तरफ का, तभी तो मेरी क्या होगी, पावर ट्रांसफर हो रही है एक जगह से दूसरी जगह विदाउट किसी लॉस के, ठीक है। और वो क्या हो रहा है, फ्रिक्वेंसी भी चेंज नहीं हो रही। तो इसमें एम्पियर टर्न रेशो होता है जो मेरा N1 I1 वो इक्वल होता है N2 I2 के, ठीक है। अगर N1 I1 equal है N2 I2 के, तो क्या होगा, N2 upon में N1 कितना हो जाएगा, N2 upon N1 equals to I1 upon में I2, और N2 upon में N1 किसके इक्वल होता है, अपन को पता है E2 upon में E1 के, ठीक है। अगर E2 upon में E1 है तो ये वाली चीज़ तो इसके इक्वल होगी। तो अपन देखें तो जरा मेरा E2 upon E1 है वो किसके इक्वल हो गया, I1 upon में I2 के इक्वल हो गया। तो मतलब E1 I1 equals to E2 I2, मतलब ये power P1 equals to P2। तो मतलब क्या हुआ, ये कांस्टेंट पावर भी डिवाइस है, मतलब जितनी पावर आपने इनपुट में दी है उतनी ही पावर आउटपुट में आपको मिलेगी, अगर ये आइडियल केस लेके चल रहा है तो, ठीक है, वरना कुछ ना कुछ लॉसेज होते रहते हैं। तो ये बात हो गई अपनी Transformer के एम्पियर टर्न रेशो की, ठीक है। तो जो I1 current होगी, I1 dash वाली करंट, वो कितनी प्रोड्यूस होगी, I1 dash current की बात करें तो यहाँ पे जो पोटेंशियल अपना डिफरेंस आया था, देखो यहाँ पे कुछ ना कुछ पोटेंशियल डिफरेंस आया होगा, तो E1 Higher potential minus lower potential, ये पोटेंशियल कम होगा क्योंकि phi 2 main flux को कम करेगा, तो मतलब ये वाला ही पोटेंशियल कम होने वाला है। तो ये वाला पोटेंशियल अगर कम होगा तो higher potential minus lower potential, V1 minus E upon इस पूरी वाइंडिंग का कुछ ना कुछ क्या होगा, इंपीडेंस होगा, उससे डिवाइड कर देते हैं प्राइमरी से। तो मेरी क्या आ गई, I1 dash current आ गई, जो एक्स्ट्रा करंट फ्लो हो रही है कंपनसेट करने के लिए कौन से फ्लक्स को, सेकेंडरी फ्लक्स को, ठीक है। और जो अपना टर्न रेशो होता है, टर्न रेशो ऑफ Transformer होता है अपना N2 upon में N1, इसको अपन K मान के चलते हैं, जो अपन या तो बोल सकते हैं कि E2 upon में E1 भी कह सकते हैं, ठीक है। ये मेरा होता है टर्न रेशो। तो अपन आज देखा कि Transformer का बेसिक प्रिंसिपल क्या होता है, ठीक है। फैराडेज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन लॉ होता है अपना बेसिक प्रिंसिपल। उसके बाद में अपन ने देखा था कि इसकी कंस्ट्रक्शन क्या होती है, कैसे वर्क करता है, कैसे इसके अंदर इंड्यूस EMF होती है। फिर अपन ने कोर टाइप देखा, Transformer कंस्ट्रक्शन टाइप में देखा अपन ने कोर टाइप था, एक शेल टाइप था। नेक्स्ट अपन ने इसकी EMF equation देखी, देखा कि स्टेप अप जो अपना EMF equation आ गई। उसके बाद में अपन ने देखा था।